नमस्कार, मैं आपके साथ अंजना और आप देख रहे हैं the Khabardar news. आइए एक नजर डालते हैं कुछ खास खबरों पर।
उल्टियां हुई तो पता चला नाबालिग को चार माह का गर्भ, कई बार डराकर किया रेप, सजा से बचने डीएनए रिपोर्ट को भी झुठलाया। इंदौर में दसवीं की छात्रा को उल्टी पेट दर्द होने पर जब परिजन उसे डॉक्टर के पास ले गए तो जांच के बाद डॉक्टर ने जो बताया वो हैरान करने वाला था। जांच में पता चला कि वो प्रेग्नेंट है, उसे चार महीने से ज्यादा का गर्भ है। माता पिता ने बेटी से इसके बारे में पूछा तो पता चला कि स्कूल आते जाते एक आरोपी उसका पीछा करता था। पहले दोस्ती के लिए दबाव बनाकर उसके साथ ज्यादती की, फिर शादी का झांसा देकर दोबारा गलत काम किया। किसी को बताने पर बदनाम करने की धमकी दी। मामले में चार साल बाद कोर्ट ने सख्त टिप्पणी करते हुए पच्चीस साल के आरोपी युवक को सोमवार को उम्र कैद की सजा सुनाई है। मामले में आरोपी की डीएनए रिपोर्ट पॉजिटिव आई थी। न्यायालय ने डीएनए रिपोर्ट, पीड़िता के बयान सहित अन्य सभी सबूतों को देखते हुए आरोपी राजू को तीन अलग अलग धाराओं तीन सौ छिहत्तर के भाग दो, फाइव एल सहपठित छह लैंगिक अपराधों से बालकों का संरक्षण अधिनियम दो हज़ार बारह, फाइव जे सहपठित छह लैंगिक अपराधों से बालकों का संरक्षण अधिनियम दो हज़ार बारह में उम्र कैद की सजा सुनाई। गिरफ्तारी के बाद बचने के लिए कोर्ट में आरोपी ने डीएनए रिपोर्ट को ही झुठला दिया, जिसमें साफ लिखा था कि भ्रूण आरोपी की जैविक संतान है। इतना ही नहीं, पुलिस पर अन्य किसी अपराधी को बचाने का आरोप तक लगाया। जानिए सिलसिलेवार क्या है पूरा मामला और कैसे बचने के लिए आरोपी ने कोर्ट में झूठ बोला और सजा से पहले क्या गुहार लगाई। पहले जान लीजिए मामला क्या है। मामला साल दो हज़ार उन्नीस का है। विजयनगर थाना क्षेत्र में रहने वाली पीड़िता उस समय कक्षा दसवीं में पढ़ाई करती थी। आरोपी राजेंद्र उर्फ राजू चौहान निवासी स्वर्ण बाग कॉलोनी पीड़िता के स्कूल के बाहर आसपास मोहल्ले में खड़ा रहता था। पीड़िता का पीछा करता था और उससे बात करने की कोशिश करता। इसके बाद आरोपी पीड़िता पर दोस्ती का दबाव बनाने लगा। पीड़िता ने उसे दोस्ती करने से मना कर दिया, लेकिन फिर भी वो उसे राह चलते हुए परेशान करता था। इसके बाद आरोपी ने पीड़िता को विश्वास में लिया कि मैं सिर्फ दोस्ती करना चाहता हूँ और कोई बात नहीं है। एक दिन दस जुलाई दो हज़ार उन्नीस को आरोपी ने पीड़िता को झांसे में लिया और उसे अपने घर ले गया। उस दिन उसके घर पर कोई नहीं था। वहां पहली बार आरोपी ने पीड़िता से दुष्कर्म किया और साथ ही उसे धमकाया भी। अगर उसने किसी को यह बात बताई तो ठीक नहीं होगा, वो उसे बदनाम कर देगा। घटना के कुछ समय बाद आरोपी राजू ने फिर से पीड़िता को शादी का कहकर झांसे में लिया और उस पर घर चलने का दबाव बनाया।
अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।